साथ सान जी अगला स्वाल जी रहा है वो भी कुछ एहो जी है केंदे ने स्वाल करता ने लिख्या के एजनिया लफज ने के दोलत गुजरान है इस्त्री इमान है पुत्तर निशान ये ना सादे कथाकार व्याक्षाकार आम तोरते कैई वरी इना तुका नू वर्त दे ले तो गुरु हर्गबिन साथ जी दे खास करके इसे ले सुनाया जन्दा ता ओदे विच ए तुका जी ने वर्तिय जन्दे ने तो स्वाल ये आया कि ए शबद जिड़े छेवे पाथ्षा जी ने किन वाक्षे सिगे मैं रिपीट कर रहे हैं दोलत गुजरान है इसती इमान है फुत्तर निशान है तो मैं बेंती करना लगा विच जगेज सिंग जी नू पटे आलात हो यो किरपा करके एस अनू सम्यांदा यतन कर विच जगेज सिंग अनम्यूट कर लो जी अनम्यूट कर लो जी जगेज सिंग वाहिगूर जी का खाल्सा वाहिगूर जी की फटे जी पने गुजरात बेच सा दोला नाम दा फकीर बहुत प्रसिद सी उसने लोग पलाई दे अनेका काम किते हम उसने पिंबर द्रयादा बन बननेया अते द्रयादों ते पल बनाया अते स्याल कोट अते अमीनावादियां नजियां उपर भी पल बनाये लोग वदा बहुत सतकार कर दे संग गुरू साहब जी ने भी उना दी तरीव कर देया उनानू फकीर मौला आखके नवाजया सी साद दोला दा एक चेला सी जहांगीर ओ गुरू साहब जी दे नाल फोजां को उडे हथियार सिख सेवक अते साही ठाठ वाट नू बेह के बहुत हैरान हुया गुरू साहब जा ब्याहे अते संतान बाला होना उसली होर भी रनीदा कार नसी उसको लोग चुपना रहा गया ते अखन लगा हिंदू क्या ते पीर क्या और्त क्या ते फकीर क्या दौल्त क्या ते त्याग क्या लड़के क्या ते बैराग क्या आर्फ क्या ते दुनियादार क्या मजव क्या ते सच क्या पुजारी क्या ते स्वाब क्या मारुथल क्या ते आब क्या ते स्वाब क्या ते गुरू साहनू आब आब मैने पानी गुरु साब मुस्क्रापए ते समझ गए कि जहांगी तू अपने फकीर होंदा हंकार है ते उन्हादे संके निवर्ट करन लई गुरु साब जी ने कहा मेरी रबदादान, और्थ अमान, दौल्द गुर्जान, उतर निसान, फकीर ना हिंदू, ना मुसल्मान आर्प वीचार, मजब सुदार, पुजारी अचार, मारुथाल में जल कुतरत करता ए सब गुरु साब ने ज्वावज दे इदा मतल सी, गुरु साब जी दा, ए सब कोच कहन तो पाव सी मेरी सारी स्थाट अर्ट तरक के और पिम्री तारम का वभववायी प्रभुद्यां दाता हान, मेरी रब दान, मतल प्रभुद्यां है दाता हान और त इमान, जी पत्रें और त आшт-घ। इंद राख़ी है औरत गुजरान था दौर जल्दनो तैसेनो गुजार ह teaching yeah उतर निछ ङुक कि अन है कि है तुकीर ना ही अ हिंदू ना मुसलमान जड़ हिंदू वंधेने ओ ना हिंदू पुजारी अचार पुजारी नू उच्चे आच्रण वाला होना चाहिदा है मारु साल में जल कुदर्त करतार वे मारु साल दे बेचे जल होना पानी होना पाब संसार्कता बेचे आत्मता दा होना प्रवु जी खेड है ए बचन सुनके जहांगीर गुरु दा मरीद बन गया इसना जड़े होने स्वाल सी एक गुरु साब जी ने इदा होना जवाब देता वाहिगु जी का खाल सा वाहिगु जी की फते जिथे गुर्बानी साजूं दर्शक मारक दर्शक कर दिया साथ संग्जियों थे इतियासक कटना हूँ और एहो जे जड़े साम के रिखे हो है इतियासक बोलने ये भी सानू गुरुमत समझनली बहुत मदद कर देने जिस तरह के वी जी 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 शिंग जी ने सारे आखरां दे अर्थ करके सानू दसे न कि हरेक मनुख लई चंगा मनुख बनन लए किड़ी जी जान दी जरूर था तो सानू ठीक है जरना ने स्वाल कीता है उनने दर भी तानवाद है क्योंकि उनन दर स्वाल करके वी जी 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 जिजियर से लब के साड़ी उत्तर ले अंदर और सानू सारे नो इदे बारे ग्यान प्रापत होया है, कि गुरु सहवान जी ने किस तरह लुकाई नाल विचर देया है, हर एक नू ओदे मजब दे मताबक उनू किस तरह सिख्या देती है, जुमें पहले वीरत जिंदर सिंजी में दसे है, कि किसे दे कोई मजब थोपन दी गाल नहीं, परन्तु गुरुन जिंदरा नहीं है, उनने बड़ा भाखूबी दस्यासी, कि कल गी तर पास्षिन किया कि तेरा मजब तैनू मभारक है, साड़ा सानू मभारक है, तो आओ, एक ऐसे बोलने साथ संगत, जिरे संसार विच शांती लियास कर देने, आज यसी देख दे हैं, कि तरम देना ते जि चगड़े चल देने, एक देश नहीं, यह तकरीबन सारे वर्ड वेच भी, किते थोड़े किते बोड़े, बहुते जड़े ने मजब दे, चगड़े चल देने, वेस्टन कंट्रीज की इसे तरह रेसिस्ट रिमार्क्स देने, पर जेकर एक गुर्बानी सानू समझा जे, औ और असी यह बाकी लोका नों समझा सकी है, कि गुर्बानी सा की लिखिया है, तो मैं समझना संसार विच शांती स्थापत हो सकरी है, वीर्जगीर सिंग जी, आप जीदा मेनत करके, जवाब लब के लिए आनली, बहुत बहुत तान्वाद है,